बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करी हूँ बहुत डिलीशियस अंडे और आलू के कबाब की Recipe, जो कि बहुत ही सिंपल है बनाना। सिंपल घर के इंग्रेडिएंट्स हम इसे बनाएंगे, जिसे आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी बना के दे सकते हैं और आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं फ्रिज में। तो अगर ये Recipe वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे तो इसे थम्स अप ज़रूर दीजिएगा। चैनल पे अगर नए हैं, Subscribe नहीं किया हुआ है तो चैनल को ज़रूर से Subscribe कर लीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इस Recipe को। Ande aloo k kabab बनाने के लिए मैंने यहाँ पे तीन अदद अंडों को बॉयल करने के लिए रख दिया है और दस से बारह मिनट के लिए आप अंडों को बॉयल कीजिएगा ताकि हार्ड बॉयल हो सकें। अब ये बॉयल हो चुके हैं तो इसको हम निकाल के पील ऑफ कर लेंगे। अब दूसरी तरफ मैंने यहाँ पे आधा किलो आलू ले लिए थे, जिसको मैंने बॉयल कर लिया था। बॉयल करने के बाद उसको मैंने पील ऑफ कर लिया। पील ऑफ करने के बाद मैंने इसको मैश किया हुआ है। तो यहाँ पे हमारे ऑलरेडी मैश किए हुए हैं आलू। अब हम इसमें डाल देंगे ये तीन अदद अंडे, जिसको मैंने हार्ड बॉयल किया था। तो ग्रेटर की मदद से इस तरीके से हम इसको ग्रेट करके डालेंगे। तो इसमें ये जो जर्दी थोड़ी सी ग्रेट करके इस तरीके से डालेंगे तो ये आलू के साथ मिक्स होके बहुत ही मज़ेदार सा फ्लेवर देगी। तो अंडों को आपने इस तरीके से ग्रेट करके डालना है। अब यहाँ पे हमने अंडों को ग्रेट कर लिया है, तीनों को डाल दिया है। अब नेक्स्ट स्टेप कर लेते हैं। नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे हम कुछ ड्राई रोस्ट करेंगे मसाले। तो पैन का फ्लेम जो है वो स्लो है, इसमें हम हाफ़ टी स्पून काली मिर्च डालेंगे। इसी के साथ हम इसमें साबुत धनिया डालेंगे। तो मैं यहाँ पे वन टीस्पून साबुत धनिया का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसके अलावा इसमें साबुत ज़ीरा जाएगा सफ़ेद वाला वन टीस्पून, और कुटी हुई लाल मिर्च का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ जो कि मैंने वन टीस्पून डाला है। अगर आपके पास साबुत वाली जो मिर्चें होती हैं वो हों तो दो से तीन अदद डाल दीजिएगा। आप इसको हल्की आंच पर ड्राई रोस्ट कर लेंगे हम। बस फ्लेम को आपने हल्का रखना है ताकि ये मसाले जले नहीं। तो ये मसाले जो हैं वो हमारे ड्राई रोस्ट हो चुके हैं। अब हम चूल्हे की आंच को बंद कर देंगे। इसको कम्प्लीटली ठंडा करने के बाद इसको हम दस्ते में कूट लेंगे। अब यहाँ पे ये जो हमने ग्रेट किए थे अंडे, इसके अंदर हम कुछ मसाले भी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे लहसुन पाउडर मैंने लिया हाफ़ टी स्पून, चाट मसाला हाफ़ टी स्पून, नमक लिया है हस्ब ज़रूरत, काला नमक लिया है मैंने वन एट टी स्पून, ये है आमचूर पाउडर जो कि हाफ़ टी स्पून लिया है, और ये है चिकन पाउडर वन टीस्पून। तो अगर आपके पास गार्लिक पाउडर ना हो तो थोड़ा सा पेस्ट डाल लीजिएगा। तो चिकन पाउडर और गार्लिक का फ्लेवर जो है इससे इसमें बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो ये दोनों चीज़ें ज़रूर डालिएगा। अब नेक्स्ट इंग्रेडिएंट इसमें जाएगा ये ड्राई रोस्ट किया हुआ मसाला, जिसको मैंने हावन दस्ते में कूट लिया था और इसको देखिए मैंने इस तरीके से पीसा है। तो ये पूरा मसाला तो हम नहीं डालेंगे, तो तकरीबन इसमें मैं डाल रही हूँ इस मसाले को डेढ़ टीस्पून। तो ये आप चख लीजिएगा, अगर आपको कम लगे तो आप डाल सकते हैं। और इसके अलावा इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे तकरीबन दो टेबल स्पून, और वन टेबल स्पून इसमें मोती वाली हरी मिर्चें डाली है मैंने।
अब मैं इसमें डाल रही हूँ चावल का आटा, जो कि मैंने डेढ़ टेबल स्पून ले लिया था। ये वन एट कप का नाप था जिसमें मैंने इसको डाल दिया था। इसको डाल के अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे, वेल कंबाइन कर लेंगे तमाम चीज़ों को। और अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो आप घर में भी पीस के डाल सकते हैं इसके अंदर, नहीं तो आप इसमें थोड़ा सा ब्रेड क्रम्स डाल दीजिएगा। इसको डाल के अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने अच्छी तरीके से वेल कंबाइन कर ली है तमाम चीज़ों को। अब हम इसके छोटे छोटे से कबाब बनाएंगे। तो छोटे बड़े साइज़ जैसे आप चाहें, जितने बड़े आप चाहें इसको बना सकते हैं। तो यहाँ पे जो मैंने कबाबों का साइज़ रखा है वो इतना बड़ा है जो कि बच्चों के लंच बॉक्स के लिए बिल्कुल परफेक्ट रहता है। अब हम यहाँ पे एक स्लरी सी तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बोल ले लिया है जिसमें हम one third cup all purpose flour डालेंगे, मतलब मैदा। तो यह हाफ़ कप से कम है, वन थर्ड कप। इसके अलावा इसमें कॉर्नफ्लोर डालेंगे वन एट कप, मतलब कि डेढ़ टेबल स्पून। इसके अलावा इसमें हम डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्ची, थोड़ी सी ली है मैंने। इसके साथ ही मैंने पार्सले ले लिया था। अगर आपके पास पार्सले ना हो तो उसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल लीजिएगा। कुटी हुई काली मिर्च ली है मैंने वन फोर टी स्पून और नमक लिया है मैंने वन फोर टी स्पून ही। तो ये सारे स्पाइसेस डाल देंगे हम इसके अंदर। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे। तो ये मेरा वन फोर्थ का नाप है, तो ये मैंने एक डाल दिया है और ये मैंने दूसरा डाल दिया है। थोड़ा थोड़ा करके हम पानी ऐड करते जाएंगे, जितनी इसमें ज़रूरत होगी उतनी हम डाल देंगे। इसको डाल के अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे आधा कप पानी मैंने डाल दिया था, लेकिन मैंने थोड़ा सा और पानी ऐड किया है इसके अंदर तमाम चीज़ें मिक्स करने के बाद, और कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके की मैंने रखी है। तो आधा cup plus two table spoon मैंने इसमें पानी डाला है और यहाँ पे मैंने ले लिए हैं ब्रेड क्रम्स, जो कि आप हस्ब ज़रूरत ले लीजिएगा। तो ये बाज़ार वाले ब्रेड क्रम्स का मैं इस्तेमाल करी हूँ। अब यहाँ पे जो हमने कबाब तैयार किए थे इसको इस तरीके से स्लरी के अंदर डिप करेंगे और इस तरह से हम इसको हल्का हल्का सा कोट करेंगे। तो आपने इसकी जो कोटिंग है ना वो बहुत ज़्यादा हैवी नहीं रखनी, जितनी इसमें से एक्सेस गिर रहा है उसको गिरने दीजिएगा और जितना एक्सेस इसमें से ये स्लरी निकल गई है तो उसको मैंने निकाल दिया है। और अब हम इसको कोट कर लेंगे ब्रेड क्रम्स के साथ और हल्के हल्के हाथों से इस तरीके से डालेंगे और प्रेस करते हुए हम इसको अच्छी तरीके से कोट कर लेंगे ताकि ये हमारी कोटिंग जो है वो फ्राई करते वक्त बिल्कुल भी ना उतरे। तो इस तरीके से मैंने इसको कोट कर लिया है और बाकी के तमाम कबाबों को भी हम इसी तरीके से कोट कर लेंगे। तो इतने मिक्सचर में आप तकरीबन तेरह से चौदह कबाब बना सकते हैं। तो यहाँ पे ये मैंने सारे कबाब कोट कर लिए हैं। अब नेक्स्ट स्टेप में हम इसको फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे तेल को गर्म कर लिया है, जिसमें एक एक करके हम कबाबों को डालेंगे। कबाबों को बिल्कुल हल्की आंच पे हम फ्राई करेंगे ताकि कबाब हमारे जले नहीं। तो यहाँ पे एक एक करके कबाबों को हम डालेंगे और हल्की आंच पे हम फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे तकरीबन कबाबों को डाले हुए एक मिनट गुजर चुका है। अब हम कबाबों को इस तरीके से अलट पलट करके फ्राई कर लेंगे। तो कबाब फ्राई करने के लिए नंबर वन टिप कि आपने फ्लेम को जो है वो मीडियम टू लो रखना है और फ्लेम को आपने बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं करना। और जब एक मिनट गुजर जाए कबाबों को डाले हुए तब आपने इसको पलटना है ताकि कोटिंग हमारी उतरे नहीं। तो जब एक मिनट गुजर चुका है तो देखें बहुत ही एहतियात से मैं इसको इस तरीके से पलटती जा रही हूँ और एक मिनट मज़ीद हम इसको दूसरी तरफ से कुक करेंगे बिल्कुल मीडियम लो फ्लेम पे और फिर हम इसको अलट पलट करके फ्राई करते रहेंगे। तो बहुत ही मज़ेदार कबाबों की Recipe है, आप लोग इसको ज़रूर Try कीजिएगा। और यहाँ पे हमारे ये सारे कबाब जो हैं फ्राई हो चुके हैं। बीच में थोड़ी सी जगह थी तो इसमें से मैंने एक कबाब को और ऐड कर दिया है और यहाँ पे इसको हम अलट पलट करके मज़ीद फ्राई कर लेंगे। तो ये जो Ande aloo k kabab की Recipe है बहुत ही टेस्टी है और बच्चों के लंच बॉक्स के लिए बिल्कुल परफेक्ट Recipe है जो कि बच्चों को बहुत पसंद आती है। तो यहाँ पे ये हमारा कबाब जो है वो फ्राई हो चुका है, इसको निकाल लेते हैं हम और बाकी के तमाम को भी इसी तरह से मैंने फ्राई करके निकाल लिया है। तो ज़रूर Try कीजिएगा मेरी इस Recipe को और इसका Feedback देना मत भूलिएगा कि Recipe कैसी बनी। तो Recipe को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। कहाँ से आप लोग मुझे वॉच करते हैं, कब से मेरे चैनल को ज्वाइन किया हुआ है, अपनी प्रेजेंस को कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए। नेक्स्ट Recipe वीडियो तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।